दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Academic Ace पर। आज हम एक नया टॉपिक करेंगे, ये आपका कंसेप्ट ऑफ मैग्मा का पार्ट सेकंड रहेगा। जिसने भी फर्स्ट वीडियो ना देखी हो, मेक श्योर कि आप वो फर्स्ट वीडियो देख लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम बोवेन्स रिएक्शन सीरीज पढ़ेंगे, जिसमें हम कॉन्टिन्यूस और डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज को पढ़ने वाले हैं। अब बोवेन्स सीरीज से पढ़ने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम जान लेते हैं कि पेट्रोजेनेसिस क्या होता है। पेट्रोजेनेसिस क्या होता है? पेट्रोजेनेसिस होता है आपका जो भी आपकी स्टडी करते हो आप, जो भी आपकी स्टडी होती है, किसको लेकर आपकी स्टडी होती है, जो भी आपके इग्नियस रॉक्स हो गई, उसको हम क्या बोलते हैं, पेट्रोजेनेसिस बोलते हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं फर्स्ट टाइम इसको किसने फाइंड खोजा था, डिस्कवर किया था, तो वो किसने करा था, डॉक्टर एनएल बोमेन ने 1922 में। अब इसी के, इन्हीं के नाम पर उसे क्या कहा गया, बोवेन सीरीज कहा गया, और किसकी, बोवेन सीरीज कहा गया, या फिर उसको आप प्रिंसिपल कह सकते हो जो कि डेवलप करता है। अब ये होता क्या एक्चुअली, क्यों फाइंड आउट किया गया है बोवेन्स रिएक्शन को? अब ये हमें मैग्मा का एक क्या देने वाला है, एक फंडामेंटल आइडिया देने वाला है, उसका ट्रेंड देने वाला है इवोल्यूशन का, और उसका ओरिजिन किस तरह से उसका ओरिजिन हुआ। I hope आपको समझ में आया होगा कि बोवेन्स रिएक्शन है क्या। आप इसको एक स्पेसिफाइड टर्म में पढ़ लेते हैं, जो सीक्वेंस होती है क्रिस्टलाइजेशन की। This sequence of crystallization is also known as Bowen's reaction और बोवेन्स रिएक्शन प्रिंसिपल। जो भी आपका क्रिस्टलाइजेशन का सीक्वेंस होगा उसको हम क्या बोल रहे हैं, उसको बोल रहे हैं हम बोवेन्स रिएक्शन बोल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट पर अब हम बात करते हैं, अब इसमें क्या कहता है आपका आता है, नेक्स्ट आता है अब आपको बोवेन्स रिएक्शन सीरीज में एक्चुअली होता क्या है, ये हमें बताता है कि मैग्मा किस तरह से सॉलिडिफाइड होता है as a single rock type है, ये वो केवल और केवल एक सिंगल रॉक टाइप को सॉलिडिफाई कर रहा है या फिर बहुत सारे रॉक टाइप्स को वो सॉलिडिफाई करके हमें देने वाला है, ठीक है। अब बोमेन्स रिएक्शन में ना आपकी दो पैरेलल सीरीज चलती है कुछ इस तरह से, यहाँ पर ये हो गया, इधर और इधर। यहाँ पर आपकी क्या होगी, बोवेन सीरीज होगी आपके लेफ्ट हैंड साइड पर। कहाँ पर, आपके लेफ्ट हैंड साइड पर आपकी क्या होती है, लेफ्ट हैंड साइड पर आपकी डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज होती है। लेफ्ट हैंड साइड पर आपकी क्या होती है, लेफ्ट हैंड साइड पर आपकी डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज होती है, जो रिप्रेजेंट करती है किसको, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रक्चर को, कंपोजिशन ऑफ फेरोमैग्नेटिज्म मिनरल्स को। किसके साथ साथ देखो यहाँ पर टेम्परेचर ना डिक्रीज होता जाएगा, क्या होता जाएगा, यहाँ पर टेम्परेचर डिक्रीज होता जाएगा, और आपका क्या होगा, ये कौन से साइड पर होगा, ये आपका लेफ्ट हैंड साइड पर होगा। अब हम बात कर लेते हैं राइट हैंड साइड की। अब राइट हैंड साइड पर क्या होगा आपका, राइट हैंड साइड पर आपकी कॉन्टिन्यूस सीरीज होने वाली है। अब जो कॉन्टिन्यूस सीरीज है वो क्या होगी, रिप्रेजेंट करेगी कूलिंग को और क्रिस्टलाइजेशन को मैग्मा के, सॉरी मिनरल्स के, मिनरल भी किसके, प्लेजोक्लास के, और किसके साथ साथ ये भी डिक्रीजिंग टेम्परेचर। आपका बेसिकली यहाँ पर टेम्परेचर डिक्रीज होने वाला है।
आगे इसको कंटिन्यू करके पढ़ लेते हैं। अब इसमें होगा क्या, हमने यहाँ पर पढ़ा भी, इसको मैं आपको एक तरह एक बार और रिवाइज करा देती हूँ। इसमें हमने बोमेन्स रिएक्शन पढ़ी। बोमेन्स रिएक्शन हमें क्या करके देने वाला है, बोमेन्स रिएक्शन हमें बताने वाला है कि मैग्मा किस तरह से सॉलिडिफाई होगा, वो कैसे सिंगल रॉक टाइप बनाएगा या फिर बहुत सारे रॉक टाइप्स बनाएगा। हमने देखा कि यहाँ पर एक पैरेलल, टू पैरेलल सीरीज होती है जिसमें आपका लेफ्ट हैंड साइड पर डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज होती है और आपके राइट हैंड साइड पर आपका कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है। आगे मूव करते हैं। अब देखो होता क्या है एक्चुअली यहाँ पर, यहाँ पर आपकी जो दोनों सीरीज होती है, आपकी पैरेलल सीरीज पढ़ी ना अभी हमने कौन कौन सी, एक हमारी कॉन्टिन्यूस और एक हमारे पढ़ी डिसकॉन्टिन्यूस। अब इसमें होगा क्या एक्चुअली, इसमें ये जो दोनों ही सीरीज है डिसकॉन्टिन्यूस भी और कॉन्टिन्यूस सीरीज भी, ये कन्वर्ज होगी, मतलब मिल जाएगी और एक सिंगल सीरीज ही फॉर्म करेगी जो किसका पार्ट होगी, डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज रिएक्शन सीरीज का ही पार्ट होगी। अब कॉन्टिन्यूस रिएक्शन सीरीज में क्या होगा, जिस तरह से इसका नाम सजेस्ट कर रखा है कॉन्टिन्यूसली, तो इसमें होगा क्या, जो भी आपके मिनरल्स है वो कॉन्टिन्यूसली क्या करते रहेंगे, रिएक्ट करते रहेंगे मैग्मा के साथ और वो फॉर्म करेंगे नेक्स्ट मिनरल को प्लेजोक्लास सीरीज में। लेकिन अगर इसके कॉन्ट्रेरी हम देखते हैं डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज में क्या होगा, जो नया मिनरल फॉर्म होगा ना वो कब होगा, जब जो मैग्मा है वो रिएक्ट करेगा पहले से ही बने हुए मिनरल्स के साथ एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर। यहाँ पर ये नोट करने वाला है कौन से टेम्परेचर पर, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर। नेक्स्ट जब हम बात करते हैं जो भी मिनरल्स होते हैं किसमें, बोवेन्स सीरीज में, इसमें क्या होगा, ये ये एक इंडिकेट करेगा आपको एक जनरलाइज्ड ऑर्डर को in which each mineral crystallize from a cooling basaltic magma. अब इसमें होगा क्या, जो भी आपका ये होगा आपका, देखो अब इसमें क्या होगा आपका, चाहे आपका क्रिस्टल फॉर्म हो या ना हो, तो क्या करेगा वो इसका कंपोजिशन को, इसके कंपोजिशन को चेंज नहीं करता है। इसके बाद क्या कहते हैं, after the early formed crystal are removed and series and the reaction between magma and the crystal form take place to produce new minerals. The temperature range, अब जो इसका टेम्परेचर होगा बोवेन्स सीरीज का वो 1100 से 573 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। जो भी क्रिस्टलाइजेशन होगा किसका, सिलिकेट मिनरल्स का, वो शुरू हो जाता है किसके साथ साथ, वो आ, शुरू हो जाता है crystallization of the minerals of spinel group at a temperature about 1100 degree Celsius पर। आपका किस पे शुरू हो जाता है, वो 1100 डिग्री सेल्सियस पर शुरू हो जाता है स्पाइनल का। एक बार आप वो देख लीजिएगा, इसका केमिकल कंपोजिशन क्या होता है, M G A L two O four होता है। ये एक ऑक्साइड ग्रुप होता है जिसमें क्या होता है, मिनरल रहता है किसके साथ, क्यूबिक सिमेट्री के साथ, जो आपका क्या करता है, कौन सा क्रिस्टल फॉर्म करेगा, वो ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टल फॉर्म करेगा। यहाँ पर मैं आपको इसकी पिक्चर दिखा देती हूँ, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आपका क्या है, ये आपकी बोमेन्स रिएक्शन सीरीज है, जिसमें आपका क्या है, अभी हमने पढ़ा दो पैरेलल सीरीज होंगी, एक आपकी क्या होगी, एक आपकी डिसकॉन्टिन्यूस होगी और एक आपकी कॉन्टिन्यूस होगी। तो डिसकॉन्टिन्यूस ये हो रही, आपकी कॉन्टिन्यूस ये रही। अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करता जाएगा उसी तरह से आपका जो सीलियम ऑक्साइड के लिक्विड्स है वो क्या करते जाएंगे, वो बढ़ते जाएंगे। अब ये डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज और कॉन्टिन्यूस सीरीज को हम पढ़ लेते हैं, इसमें एक्चुअली होता क्या क्या है डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज और कॉन्टिन्यूस सीरीज में। देखिए डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज में अब आपका क्या कहता है, जो फर्स्ट मिनरल होता है यहाँ पर आपका, वो क्या करना शुरू करता है, वो क्रिस्टलाइज करना शुरू करता है डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज में। अब इसमें क्या होगा, फर्स्ट मिनरल कौन सा होता है आपका, मैग्नीशियम रिच ओलिवाइन होता है, जो कि क्या करता है, जो जिसके नीचे क्या आता है, आयरन रिच ओलिवाइन होता है। As soon as olivine is form, जितनी जल्दी ओलिवाइन फॉर्म हो जाएगा, अब चाहे वो हटे या ना हटे उससे कुछ नहीं है, क्रिस्टलाइजेशन साइट पर वो रिमूव हो या ना हो, वो क्या करेगा, वो मैग्मा से रिएक्ट करेगा और प्रोड्यूस कर देगा नेक्स्ट मिनरल को सीरीज में। अभी क्या होगा, जिसकी वजह से जो टेम्परेचर है वो तो फॉल कर रहा है, अब जो मैग्नीशियम रिच ओलिवाइल है, जिसको हमने क्या बोला है, मिनरल फोस्टरेट बोला है, वो कन्वर्ट हो जाएगा आयरन ओलिवेलाइल में, जिसको हम क्या बोलेंगे, मिनरल फायराइनाइट बोलेंगे। ठीक है, अब क्या कहता है, जो ये फर्दर क्या करता रहेगा, ये कंटिन्यू करता रहेगा जब तक पूरा का पूरा ओलिवेलाइन किसमें कन्वर्ट नहीं हो जाएगा, मैग्नीशियम पायरोक्सिन में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा। अब ये इसकी भी कंडीशन है, ये फिजियो, फिजियो को केमिकल कंडीशंस में ही आपका क्या होगा, आपका चेंज होगा, फिजियो को केमिकल कंडीशन में चेंज होगा। अब जिस तरह से ही क्या करेगा, क्रिस्टलाइजेशन ऑफ मैग्मा प्रोसीड करता रहेगा, वहां पर एक टेंडेंसी आ जाएगी किसकी, इक्विलिब्रियम की। इक्विलिब्रियम के बाद क्या कहता है, ये रिएक्ट करेगा किसके साथ, लिक्विड के साथ, और चेंज हो जाएगा कंपोजिशन में, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर इक्विलिब्रियम भी क्या रहेगा आपका, मेंटेन रहेगा। अब ये यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है आपका एक रिएक्शन पेयर। ये रिएक्शन पेयर क्या होता है, इसको पढ़ लेते हैं। रिएक्शन पेयर होता है the two minerals in the series are called as reaction pair. जो भी आपके मिनरल्स होते हैं सीरीज में उनको हम क्या बोलते हैं, रिएक्शन पेयर बोलते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका। एग्जाम्पल में क्या है आपका, जो आपका मैग्नीशियम पायरोक्सिन है वो क्या करता है, रिएक्ट करेगा किसके साथ, बचे हुए मैग्मा के साथ, कन्वर्ट हो जाएगा आयरन पायरोक्सिन में, फिर किसमें हो जाएगा, हॉर्न ब्लेंड में, और फिर जल्दी से फर्दर डिवाइड, फर्दर आपका ट्रांसफॉर्म हो जाएगा बायोटाइट में, किसके साथ साथ, टेम्परेचर के फॉल करने के साथ साथ। इसको फिगर में समझेंगे अब और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए अभी हमने पढ़ा था यहाँ पर आपका जो भी आपका मैग्नीशियम ओलिवाइल होगा वो क्या करेगा, टेम्परेचर डिक्रीज होता रहेगा और ये क्या कर जाएगा, मैग्मा के साथ रिएक्ट करके आयरन ओलिवाइन बन जाएगा। फिर ये क्या करेगा, मैग्नीशियम पायरोक्सिन में बन जाएगा। नेक्स्ट आपका ये ऐसे करते करते आयरन पायरोक्सिन में, फिर हॉर्न ब्लेंड में, एंड नेक्स्ट आपका किस में आ जाएगा, बायोटाइट में आ जाएगा। ये पूरी ही सीरीज आपकी किसकी चलती है, डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज की। ये दोनों ही यहाँ पर कॉन्टिन्यूस और डिसकॉन्टिन्यूस मर्ज होकर एक पूरी डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज बना लेगी। I hope आपको डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे कॉन्टिन्यूस सीरीज की।
अब कॉन्टिन्यूस सीरीज में क्या कहता है, जो भी आपका कॉन्टिन्यूस सीरीज में होता है, आपका यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म जो क्रिस्टल होता है वो किसमें रहता है, आपका रिच रहता है कैल्शियम में, जिसको हम प्लेजोक्लास के नाम से जानते हैं। ये क्या करेगा, ये रिएक्शन करेगा, जैसे जैसे टेम्परेचर आपका क्या करता रहेगा, टेम्परेचर गिरता रहेगा और एक क्रिस्टल बन जाएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा सोडिक हो जाएगा, जिसकी वजह से अब ये किसमें अच्छे तरह से रिकॉर्ड किया गया है, ये जॉन प्लेजोक्लास में आपका रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें क्या रहता है, कोर आपका, मतलब जो आपका अंदर का होगा, जो आपका कोर होगा, ये आपका क्या होगा, ये आपका कैल्सिक होगा। अगर हम कंपेयर करें इसके सराउंडिंग में, इसके सराउंडिंग में आपका यहाँ पर सोडा रिच जोन होगा, यहाँ पर क्या होगा आपका सोडा रिच जोन होगा, और इसके अंदर क्या होगा आपका कैल्सिक रिच जोन होगा। I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट पर हम मूव करते हैं, यहाँ पर हमारी बोवेन्स रिएक्शन सीरीज कंप्लीट होती है। अब इसकी इंपॉर्टेंस देख लेते हैं, ये एक्चुअली इंपॉर्टेंट क्यों है हमारे लिए। भाई हमने इतना सब कुछ पढ़ लिया तो इससे हमें मिलने क्या वाला है ये भी तो पता होना चाहिए। तो इसमें देखिए, इसमें क्या कहता है, ये क्या करता है, ये स्टैब्लिश करेगा प्रोसेस ऑफ डिफ्रेंशिएशन को एंड डाइवर्सिफिकेशन ऑफ मैग्मा। जो मैग्मा है, मैग्मा किस तरह से डिफ्रेंशिएट करेगा, किस तरह से डाइवर्सिफाई करेगा। पहली रिएक्शन हमें, पहला पॉइंट हमें, पहला इंपॉर्टेंस हमें ये बताता है। सेकंड क्या कहता है, ये इलिस्ट्रेट करता है कि मैग्मा सॉलिडिफाइड होगा किसमें, एक सिंगल रॉक टाइप में या फिर बहुत सारे रॉक टाइप्स में क्या होने वाला है, सॉलिडिफाइड होने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट अब हमारा थर्ड पॉइंट क्या कहता है, ये जो सिलिकेट स्ट्रक्चर्स है इसमें क्या हो जाता है, ये कॉम्प्लिकेट हो जाता है बहुत ज़्यादा। अगर हम अर्ली फॉर्म्ड मिनरल्स की बात करें उनसे ज़्यादा, ठीक है। फोर्थ आपका क्या कहता है, जो अर्ली फॉर्म्ड क्रिस्टल्स होते हैं वो क्या रहते हैं, वो आपके रिच डेंसर्स रहते हैं। किसमें, अब भाई वो रिच किसमें होंगे, मैग्नीशियम में और आयरन में रहेंगे, जैसे भी हमने डिसकॉन्टिन्यूस सीरीज में देखा था। किससे, then the late formed minerals in the Bowen's. जो भी आपके लास्ट में हमारा बायोटाइट मिला था हमें, बायोटाइट क्या होगा आपका मैग्नीशियम और आयरन में कम डेंसर रहेगा। यही हमें क्या बताता है, ये हमें इंपॉर्टेंस बताता है बोवेन्स रिएक्शन सीरीज की। I hope आपको बोवेन्स रिएक्शन सीरीज क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट पर हमारा यहाँ पर हम दो इंपॉर्टेंट टर्म को कवर करेंगे। हमारी दो इंपॉर्टेंट टर्म यहाँ पर कौन कौन सी आ जाती है, एक आता है हमारा मैग्मेटिक डिफ्रेंसिएशन, सेकंड आता है हमारा एसिमिलेशन। अब क्या होता है, डाइवर्स जो इग्नियस रॉक्स बनती है ना, उनका ओरिजिन दो मेन रीजंस की वजह से होता है। पूछ लेता है एग्जाम में आपसे कि मैग्मेटिक डिफ्रेंसिएशन या फिर एसिमिलेशन बताओ भाई उनका क्या क्या है। तो मैग्मेटिक डिफ्रेंसिएशन क्या हम डिफाइन कर सकते हैं कैसे, as a process operating with the magma. भाई जो भी मैग्मा के अंदर प्रोसेस चल रहा है, अब उसमें क्या होंगे आपके सॉलिड्स होंगे, लिक्विड्स होंगे और गैशियस फेज होंगे। By which homogeneous parent magma, यहाँ पर देखो ध्यान से देखना, यहाँ पर ये होमोजीनियस है। होमोजीनियस मतलब उसके सारे के सारे पार्टिकल्स एक ही टाइप के, एक ही केमिकल कंपोजिशन के होने वाले हैं। जो भी आपका पेरेंट मैग्मा होगा वो क्या करेगा, वो ब्रेक हो जाएगा इनटू फ्रैक्शंस, छोटे छोटे स्मॉल फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाएगा। किसके साथ साथ एक डाइवर्स कंपोजिशन को लेकर।
और फॉर्म कर देगा डिफरेंट रॉक टाइप्स को। बेसिकली देखिए इसमें क्या है, यहाँ पर आपका एक ही रॉक टाइप है। अब ये रॉक टाइप क्या है, ये होमोजीनियस है। अब जब ये ब्रेक डाउन हो गए फ्रैक्शंस में तो छोटे छोटे किसमें हो जाएगा, छोटे छोटे रॉक टाइप में डिफ्रेंशिएट हो जाएगा। लेकिन अब इनका केमिकल कंपोजिशन क्या होगा, एक दूसरे से डिफरेंट होगा, ठीक है। नेक्स्ट अब कहते हैं magmatic differentiation may be effective when the magma is in the fluid. भाई जब तक ये जो मैग्मेटिक डिफ्रेंशिएशन होगा तब तक इफेक्टिव होगा जब तक आपका क्या होगा, जब ये फ्लूइड स्टेट में ज़्यादा होगा। और फ्लूइड स्टेट में भी क्या ऐसे या तो ओनली लिक्विड लिक्विड हो या फिर लिक्विड प्लस वेपर सिस्टम हो। आगे इसको थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। इसमें अब आगे कहता है आपका, अब यहाँ पर ना मैकेनिज्म देखते हैं मैग्नेटिक डिफ्रेंसिएशन में। भाई अब देखो मैग्नेटिक डिफ्रेंसिएशन में ना हमें दो तरीके से पढ़ना है। एक तो जब जब मैग्मा फ्लूइड स्टेट में होगा, एक तो कब पढ़ना है हमें जब पढ़ना जब पढ़ना है, एक तो मैग्मा किसमें होगा, फ्लूइड स्टेट में होगा। दूसरा क्या कहता है, सॉलिड मिनरल फेज यहाँ पर आ जाएगा। अब फर्स्ट पढ़ेंगे हम यहाँ पर मैग्मा जब किसमें होगा, फ्लूइड स्टेट में होगा। अब मैग्मा फ्लूइड स्टेट में होगा तो इसके हम दो प्रोसेस पढ़ेंगे यहाँ पर। फर्स्ट है हमारा लिक्विड इमिसिबिलिटी। लिक्विड इमिसिबिलिटी क्या है, एक्चुअली कुछ नहीं है। यहाँ पर आपके क्या होंगे, जो भी दो डिफरेंट कंपोनेंट्स होंगे वो दोनों ही क्या होंगे, होमोजीनियस होंगे, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में होंगे। लेकिन जब क्या हो जाएगा, टेम्परेचर गिरेगा तो ये क्या हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे और क्या हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे एज ड्रॉपलेट्स और bubbles from other of the difference in specific gravity. Specific gravity की वजह से ये अलग अलग हो जाएंगे। इस फिनोमिना ऑफ लिक्विड इमिसिबिलिटी ये हमें एक्सप्लेन करती है कि सल्फाइड कितना है सिलिकेट मैग्मा में, ठीक है। फर्स्ट आपको समझ में आया होगा लिक्विड इमिसिबिलिटी को। नेक्स्ट पर हम मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है यहाँ पर मूवमेंट ऑफ वोलेटाइल्स। अब ये मूवमेंट ऑफ वोलेटाइल्स में भी क्या है, यहाँ पर ना सबसे अच्छा जो भी आपका वोलेटाइल माना जाता है वो क्या माना जाता है आपके सॉल्वेंट। अब यहाँ पर आपको सॉल्वेंट पता हो गया, सॉल्वेंट और सॉल्यूट यहाँ पे आपको पता होगा, बता देती हूँ फिर भी। सॉल्वेंट क्या होता है, सॉल्वेंट वो होता है जिसमें हम किसी चीज़ को मिलाते हैं। जैसे सपोज अगर मैं चीनी और पानी लूँ तो यहाँ पर मेरा चीनी क्या हो जाएगा, सॉल्यूट हो जाएगा और पानी मेरा सॉल्वेंट हो जाएगा। बेसिकली जिस चीज़ में कोई चीज़ घुल जाए, ठीक है। तो ये जो वोलेटाइल्स होते हैं क्या होते हैं आपके एक्सीलेंट सॉल्वेंट्स होते हैं। ये कैपेबल होते हैं किसके लिए, selective transfer of material from higher to sorry from lower to higher levels. भाई ये क्या करते हैं, सिलेक्ट ट्रांसफर करते हैं, मतलब ये अच्छे से ट्रांसफर करते हैं मटेरियल को एक लोअर लेवल से एक हायर लेवल तक, जिसकी वजह से क्या होगी, डेवलप होगी इन होमोजेनिटी इन मैग्मा। अभी हमने लास्ट में पढ़ा था होमोजीनियस होगा, लेकिन यहाँ पर क्या होगा आपका इन होमोजेनिटी आएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, प्रेशर क्या होगा, रिलीज होगा और जो वॉलेटाइल्स है वो क्या करने शुरू कर जाएंगे, वो माइग्रेट करने शुरू हो जाएंगे किसकी तरफ, जो भी आपका लेस प्रेशर है या फिर डिस्टिल ऑफ है, जहाँ पर कम प्रेशर है वहां की तरफ ये मूव करना शुरू कर जाएंगे। हमें इसमें इतने ही पढ़ना था।
जब हमारा मैग्मा लिक्विड फेज में आता है। अब सेकंड हम पढ़ेंगे सॉलिड मिनरल्स फेज इन्वॉल्व। अब सॉलिड, अ, मिनरल फेज में ना आपके चार प्रोसेस है, पर उसको पढ़ने से पहले ना हमें यहाँ पर एक फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन है उसको देखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर क्वेश्चन भी पूछ लेता है डिफाइन फ्रैक्शनल, फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन, या फिर इसके बारे में भी पूछ लेता है आपको। चलिए पहले, अ, फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन पढ़ लेते हैं। फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन है क्या एक्चुअली, देखिए with the cooling and solidification of magma the crystallization of magma, the crystallization of minerals begins. यहाँ पर क्या होता है आपका, जो भी आपका कूल और सॉलिडिफाई होने लगेगा मैग्मा, तो जिसकी वजह से क्या हो जाएंगे, मिनरल्स बनने शुरू हो जाएंगे। अब जो क्रिस्टलाइजेशन है वो किसकी वजह से हो सकता है, वो localised at margins where the cooling is faster. देखो भाई होता क्या है, ये मैग्मा हो गया आपका, ठीक है। अब मैग्मा क्या कर रहा है, यहाँ से साइड में से मार्जिन पे से क्या हो रहा है, जल्दी ठंडा हो जाता है, और कोर में क्या रह जाता है, कोर में वहां पर टेम्परेचर क्या रहता है आपका, देखो यही कह रहा है where the cooling is faster. जो मार्जिन्स पर होता है, मार्जिन्स पर क्या रहती है आपकी, मार्जिन्स पर कूलिंग फास्टर रहती है, and the temperature lower than in the central part. और जो सेंट्रल पार्ट में टेम्परेचर है उससे कम आपका क्या रहेगा, यहाँ पर टेम्परेचर रहता है मार्जिन्स पर। उसकी वजह से क्या होगा, by the action of diffusion, जिसकी वजह से डिफ्यूजन की वजह से अब यहाँ पर डिफ्यूजन होगा, जो मिनरल्स है वो क्या हो जाएंगे, वो फॉर्म्ड हो जाएंगे अर्ली क्रिस्टलाइजेशन में, जिसकी वजह से क्या होगा, may be concentrated towards the margin of an igneous body. अब इग्नियस बॉडी के मार्जिन पर यहाँ पर क्या बन जाएंगे, कुछ मिनरल्स बन जाएंगे। अब जो कोर है किसका, कोर आपका इग्नियस बॉडी का, ये क्या रहेगा आपका, मोर फेल्सिक रहेगा as compare to outer part which is more mafic due to crystallization and differentiation. अगर किसी ने भी मेरा फर्स्ट पार्ट ना देखो तो वहां पर जाकर देख लेना, मैंने फेल्सिक टर्म और मैफिक टर्म्स को अच्छे से डिफाइन किया है, तो प्लीज़ आप एक बार देखिएगा वहां पर जाकर। अब इसमें क्या कहते हैं, जो आपका कोर रहेगा, जो भी आपका कोर रहने वाला है, ये क्या रहेगा, कोर आपका फेल्सिक रहेगा। कोर क्या रहेगा आपका, फेल्सिक, और जो भी आपका आउटर पार्ट रहेगा वो आपका मैफिक रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद हम बात करते हैं, अब क्रिस्टलाइजेशन की वजह से क्या होगा, यहाँ पर एक टेंडेंसी आएगी किसकी, इक्विलिब्रियम की, जो मेंटेन करेगा किसको, सॉलिड और लिक्विड फेज को मैग्मा में, जिसकी वजह से आपको मेंटेन, अ, इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए जो भी आपके अर्ली फॉर्म्ड क्रिस्टल्स, अब अर्ली फॉर्म्ड क्रिस्टल्स कहाँ पर बनेंगे, हमारे मार्जिन्स में बनेंगे। फिर वो क्या कहता है, अर्ली फॉर्म्ड क्रिस्टल्स की वजह से जो भी आपका लिक्विड होगा वो किस में चेंज होना शुरू कर जाएगा, उसमें कंपोजिशन में चेंज होना शुरू हो जाएगा। फिर उसके बाद कहता है जो भी आपका बोमेन्स प्रिंसिपल है, ये हमने पढ़ लिया था कि जो बोमेन्स प्रिंसिपल है वो क्या करता है, वो एक प्राइमरी बेसाल्टिक मैग्मा को सॉलिडिफाइड करता है। जैसे हमने एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं हम गैब्रो, ये क्या करेगा, it may give, uh, give rise to rock varying through dunite, gabbro, diorite और granite, granite depending upon degree of crystal fraction, uh, crystal fractionation and extent to which early minerals are formed and removed from magma और मेल्ट। बेसिकली ये क्या कहना चाह रहा है, जो भी आपका क्रिस्टल फ्रैक्शन, फ्रैक्शनेशन होगा उसी की वजह से पता चलेगा हमें कि जो भी आपका मार्जिन्स पर है या फिर आपका कोर में है वो मैग्मा कितनी फास्टली क्रिस्टलाइज होने वाला है। अब जो आपका, अ, फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन होता है या फिर क्रिस्टलाइजेशन डिफ्रेंसिएशन होता है, उसमें कुछ आपके चार मैकेनिज्म आते हैं। चार मैकेनिज्म को फटाफट से पढ़ लेते हैं हम, इनके नाम देख लेते हैं एक बार। Gravity settling, filter pressing, third one is flowage of magma and आपको क्रिस्टल जोनिंग। चलिए इनको पढ़ते हैं फटाफट से, fast fast. Gravity settling, gravity settling में क्या आता है आपका? ग्रेविटी सेटलिंग में कहता है, देखो इसमें कुछ नहीं है बेसिकली, इसमें आपका क्या होता है, जो भी आपके, अ, हैवी मिनरल्स होंगे, जो भी आपके हैवी मिनरल्स होंगे वो आपके नीचे बैठ जाएंगे, ठीक है, आपके क्या हो जाएंगे, वो नीचे हो जाएंगे। और जो भी आपके लोअर मिनरल्स होंगे जिनका वेट कम होगा वो आपके फ्लो करते रहेंगे। ये बस ग्रेविटी सेटलिंग का एक क्या बोलते हैं इसको, एक रूल है, इसको पढ़ लेना बस एक बार। नेक्स्ट आता है आपका फिल्टर प्रेशरिंग। अब फिल्टर प्रेशरिंग में क्या होगा आपका, जो भी आपका क्रिस्टलाइजेशन होगा वो कंटिन्यू करेगा एक लूज मैश की वजह से। इसमें भी देखो क्या होने वाला है आपका, जो आपका फिल्टर प्रेशरिंग में क्या होगा, जो भी आपने आपके पहले फॉर्म हुए थे ना, जो भी आपके रॉक टाइप्स फॉर्म हुए थे, उसमें से जो आपका फ्लूइड मैग्मा है वो सॉलिड क्रिस्टल से अलग हो जाएगा। ये होता है आपका फिल्टर प्रेशरिंग। नेक्स्ट अब हम मूव करेंगे, नेक्स्ट अब हम थर्ड प्रोसेस पर पढ़ेंगे। थर्ड प्रोसेस क्या कहता है, flowage of magma. Flowage of magma में क्या कहता है आपका, फ्लोएज ऑफ मैग्मा कहता है आपको होंगे वो क्या करते हैं, वो एक पाइप के या फिर एक नैरो चैनल के थ्रू क्या करते हैं, मूव करते हैं, जिसकी वजह से जो आपका फ्लोएज बिहेवियर है वो सेंटर पर और away from the contact wall is different. भाई सेंटर पर उसका क्या होगा, सेंटर पर उसका फ्लोएज फ्लोएज बिहेवियर अलग होगा, लेकिन अगर हम बात करते हैं वॉल्स की तरफ, वॉल्स की तरफ उसका जो भी फ्लोएज ऑफ मैग्मा होगा वो क्या होगा, डिफरेंट होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, इस मैकेनिज्म की वजह से एक प्रीफरेंशियल एक्यूमुलेशन हो जाएगा अर्ली फॉर्म्ड मिनरल्स का। फोर्थ आता है आपको क्रिस्टल जोनिंग। क्रिस्टल जोनिंग में क्या होता है, ये एक कॉमन फिनोमिना होता है इग्नियस रॉक्स में, जब आपका क्या होता है इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस पर क्या होता है डिस्टर्ब हो जाता है, तो जिसकी वजह से जो सक्सेसिव लिक्विड है और जो कोरस्पॉन्डिंग जोन्स है उनका जो कंपोजिशन हो जाता है वो डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। इसमें एग्जाम्पल दे रखा है, कैल्सिक प्लेजियोक्लास क्या होता है, सक्सेसिवली रिम्ड हो जाता है by more sodic rich species. Next पर हम मूव करेंगे, चारों हमने इसके प्रोसेस पढ़ लिए हैं। अब यहाँ पर एक नई टर्म को हम इंट्रोड्यूस करेंगे, एसिमिलेशन, ठीक है। अब ये एसिमिलेशन क्या होता है, basically assimilation is the process whereby foreign rock mass are incorporate by magmas. मतलब बेसिकली इसमें क्या है, कोई भी एक मैग्मा है, फॉरेन मैग्मा आके इसमें क्या हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। इसमें क्या होगा आपका, दो लिक्विड मैग्मास क्या हो जाएंगे, मिंगल हो जाएंगे, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसकी वजह से क्या आती है, इग्नियस रॉक्स में डाइवर्सिटी आती है, जिसकी वजह से अब यहाँ पर क्या होगा, ये रीमिक्सिंग ऑफ रॉक्स हो जाएगी मैग्मा का, जिसकी वजह से यहाँ पर आपका रिवर्स ऑफ डिफ्रेंसिएशन प्रोसेस होगा और यहाँ पर हेट्रोजेनिटी या फिर आप कह सकते हो नॉन फॉर्मिंग मिक्सिंग या फिर इनकम्प्लीटनेस आ जाएगी। ये हमारा एसिमिलेशन होता है। नेक्स्ट पर हम बात करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। अब एसिमिलेशन में एक्चुअली होता क्या क्या है, एसिमिलेशन के आ, जो भी आपका मैग्मा है उसमें क्या क्या प्रेजेंट रहता है। तो यहाँ पर आपका क्या रहेगा, आपका मैकेनिकल इनकॉर्पोरेशन रहता है। क्या रहता है, एक तो आपका मैकेनिकल इनकॉर्पोरेशन रहता है विदाउट केमिकल रिएक्शन। सेकंड कहता है reaction involving partial solution of incorporated matter और सॉलिड फेज। यहाँ पर रिएक्शन इन्वॉल्व होती है पार्शियली सॉल्यूशन पर, जिसकी वजह से आपका मैटर और सॉलिड फेज रहते हैं वो इनकॉर्पोरेट हो जाते हैं। थर्ड पर मूव करते हैं, जो आपका टोटल डिसोल्यूशन है या फिर रिएक्शन है वो क्या होने लगते हैं, वो सॉलिड फेज पर आगे आते आते आपका वहाँ पर डिसअपियर होने लगते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे फैक्टर्स क्या क्या है, एसिमिलेशन के फैक्टर्स क्या होने वाले हैं। तो फैक्टर्स क्या होंगे आपके यहाँ पर, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका आता है टेम्परेचर। अब जो टेम्परेचर होगा मैग्मा का वो टाइम इंट्रूजन के, टाइम इंट्रूजन के टाइम पर क्या होगा टेम्परेचर। फिर आएगा आपका notable degree of super heat. भाई यहाँ पर आपका जो सुपर हीट है, यहाँ पर आपकी हीट कितनी है उसकी प्रेजेंस या फिर एब्सेंस की वजह से भी एसिमिलेशन होगा। नेक्स्ट कहता है जीनोलिथ्स या फिर इंक्लूजन की वजह से आपका कंपोजिशन क्या है। कंसंट्रेशन देखेंगे हम वोलेटाइल का मैग्मा में कितना, और लास्ट वन आपका क्या है, आपकी कंडीशन क्या है इसको फैसिलिटेट करने के लिए। I hope आपको एसिमिलेशन भी समझ में आएगा। नेक्स्ट हम आज का हमारे लास्ट टॉपिक रहेगा मैग्मा मिक्सिंग। मैग्मा मिक्सिंग क्या होती है, magma mixing is similar to assimilation but इसमें थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। देख लेते हैं ये किस तरह से एसिमिलेशन से डिफरेंट रहता है। Magma mixing can take place when two or more magmas with different chemical composition come in contact with one another beneath the surface of earth. बस इसमें यही रहता है। एसिमिलेशन में तो एक फॉरेन रॉक आकर क्या कर जाती है, वहां पर मर्ज कर जाती है, लेकिन यहाँ पर दो, दो आपके दो डिफरेंट मैग्माज होते हैं वो आकर मिक्स हो जाते हैं। ये आपका क्या है, ये आपका मैग्मा मिक्सिंग है। इसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा इसको मैंने दे रखा है। अब ये किसकी वजह से होता है, ये पॉसिबल किसकी वजह से है, जो भी टेम्परेचर का कॉन्ट्रास्ट है या फिर डेंसिटी या फिर विस्कोसिटी की वजह से क्या होती है आपकी मैग्मा की मिक्सिंग होती है। I hope आपको दोस्तों समझ में आई होगी मैग्मा मिक्सिंग। नेक्स्ट पर अब मूव करेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। यहाँ पर आपकी यूनिट फोर कंप्लीट होती है। अगर किसी ने भी ना पढ़ना शुरू करा हो, अगर वो मेरी वीडियो रेफर करेगा तो आपकी एग्जाम में आप अच्छे स्कोर कर पाओगे। Thank you very much दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Thank you very much, bye bye.